Hello everyone, welcome to my uphesc. General studies के 11 टेस्ट हम कर चुके हैं ऑलरेडी। आज टेस्ट नंबर 12वां है, ये डिस्कस करेंगे। थोड़ी तबीयत लूज है, उसको अवॉइड करना। जिन्होंने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल को, आप सब्सक्राइब कर लीजिए। देखिए क्या है, जो हिंदी के टेस्ट है उसके नीचे ज़्यादातर कमेंट करते हैं कि आप इंग्लिश में भी करवाइए, और जो इंग्लिश के टेस्ट है उसके नीचे आप जाके देखेंगे तो कमेंट मिलेंगे कि आप हिंदी में भी करवाइए, जबकि यहाँ पे हिंदी और इंग्लिश दोनों में टेस्ट करवाए जा रहे हैं। सो, उसकी एक वजह यह है कि आपने या तो सब्सक्राइब नहीं कर रखा है या फिर वो नोटिफिकेशन ऑन नहीं कर रखा है, इसलिए ये आपको प्रॉब्लम्स आ रही है। हिंदी और इंग्लिश दोनों में रेगुलर करवाए जा रहे हैं। जिन्होंने Test series ज्वाइन नहीं की है, Test series ज्वाइन कर लीजिए। Test series का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है। कोई क्वेरी है आपकी, कोई इंक्वायरी है तो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में कॉन्टैक्ट नंबर, ईमेल आईडी ये सब मिल जाएगा। उस पर आप कांटेक्ट करके और जो भी आपकी क्वेरी है पूछ सकते हैं। Test series का लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है, वहाँ आपको डिटेल मिल जाएगी। आप Test series ज्वाइन करते हैं, उसके बाद में अब तक जो टेस्ट हो चुके हैं टेस्ट और उनका सॉल्यूशन मिलेगा एज ए पीडीएफ। उसके साथ साथ आपको नोट्स भी मिलते रहेंगे, आपके जो सिलेबस है उसके नोट्स मिलते रहेंगे। अगर आपने हिंदी में ज्वाइन किया तो हिंदी में, इंग्लिश में ज्वाइन किया तो इंग्लिश में। उसके बाद में आपको मॉक टेस्ट करवाए जाएंगे और आपके एग्जाम तक करवाए जाएंगे। जिन्होंने अभी तक फॉर्म अप्लाई नहीं किया है वो फॉर्म भी अप्लाई कर दीजिए। टाइम है अभी, बाद में लेट हो जाओगे, साइट वगैरह भी डाउन हो जाती है कई बार, और भी कई इशू रहते हैं। Let's begin. 1919 के भारत सरकार अधिनियम ने प्रतिनिधि शासन की दिशा में महत्वपूर्ण कदम उठाया था। द्वैध शासन किस स्तर पर लागू किया गया था? देखिए, हम 1919 का जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट है उसकी बात कर रहे हैं, भारत सरकार अधिनियम 1919। इसको एक और नाम से जाना जाता है और वो है Montagu, Montagu Chelmsford reform. Montagu Chelmsford सुधार भी भारत सरकार अधिनियम 1919 का जो अधिनियम है उसको ही कहा जाता है। ये क्वेश्चन आपके एडवर्टाइजमेंट नंबर 50 में आया हुआ है कि जो भारत सरकार अधिनियम 1919 है उसको दूसरा और किस नाम से जाना जाता है।
इसके जो 1919 का अधिनियम है, इसके जो प्रशासन के क्षेत्र है उसमें है डिसेंट्रलाइजेशन, विकेंद्रीकरण की नीति। और 1919 के जो भारत सरकार अधिनियम है उसके अकॉर्डिंग जो विधान परिषद है उसका टेन्योर कार्यकाल कितने वर्ष का होगा? तीन वर्ष का। ये कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो ध्यान रखिएगा, इससे बाहर कोई क्वेश्चन नहीं आएगा। इससे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर आएगा वो क्या आएगा? प्रांतीय स्तर पर। द्वैत शासन किस स्तर पर लागू किया गया था? प्रांतीय स्तर पर। एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल, देखिए पहले तो ये एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना हुई थी, बाद में इसी को एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल हुआ है। यही ये जब कोलकाता में एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना हुई थी, इसकी स्थापना बंगाल में कोलकाता में हुई थी। इसकी जब स्थापना हुई थी तो उस टाइम पे जो गवर्नर जनरल है वो कौन थे? लॉर्ड वेल्सली थे। लॉर्ड वेल्सली गवर्नर जनरल थे, ये ध्यान रखना आपको इंपॉर्टेंट है। एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल है, ये पूरे एशिया महाद्वीप में सबसे पुराना केंद्र है ज्ञान और अनुसंधान का, नॉलेज और रिसर्च का सबसे पुराना केंद्र है। और इसकी स्थापना कब हुई थी? इसकी स्थापना 1784, सत्रह सौ चौरासी में इसकी स्थापना हुई थी। एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से देखेंगे आप तो 15 जनवरी सत्रह सौ चौरासी को इसकी स्थापना हुई थी। शुरू में क्या है, ब्रिटिशर्स ने जो शिक्षा का, एजुकेशन के डेवलपमेंट में कोई रुचि नहीं ली या नहीं के बराबर रुचि ली थी, लेकिन वारेन हेस्टिंग्स ने भारतीय शिक्षा का क्या है, एक तरीके से उसको पुनर्जीवित करने का जो प्रोत्साहित किया था वारेन हेस्टिंग्स ने किया था। उसी ने सत्रह सौ इक्यासी में वारेन हेस्टिंग्स ने क्या किया था, कलकत्ता में मदरसे बनाए थे। और उसी के बाद ये जो सत्रह सौ चौरासी है इसी में ही एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल की स्थापना हुई थी, ताकि यहाँ पे जो एंशिएंट हिस्ट्री है या जो एंशिएंट आर्ट कल्चर है, साइंस है, लिटरेचर है, इसका अध्ययन किया जा सके। और इसी में आगे चल के 1791, सत्रह सौ इक्यानवे में बनारस का जो ब्रिटिश रेजिडेंट थे जोनाथन डंकन, उन्होंने बनारस में प्रथम संस्कृत कॉलेज खोला था। ये ध्यान रखिएगा, सत्रह सौ इक्यासी में कलकत्ता मदरसा, सत्रह सौ चौरासी में एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल और सत्रह सौ इक्यानवे में ये बनारस में संस्कृत कॉलेज जोनाथन डंकन ने। इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर आएगा, इसकी स्थापना किसने की थी एशियाटिक सोसाइटी की? सत्रह सौ चौरासी में सर विलियम जॉन्स ने की थी। ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है।
His Majesty's Opponent, His Majesty's Opponent निम्नलिखित में से किसकी जीवनी है? ये बुक लिखी गई है सुगाता बोस ने। सुगाता बोस ने ये बुक लिखी है, His Majesty's Opponent Subhash Chandra Bose and India's Struggle Against Empire. इस बुक का पूरा नाम यही है, His Majesty's Opponent Subhash Chandra Bose and India's Struggle Against Empire. ये सुभाष चंद्र बोस की जीवनी है जो सुगाता बोस ने लिखी है। एस सी बोस, सुभाष चंद्र बोस, इसका सही आंसर होगा। एक क्वेश्चन पूछा जाता है ऐसा आपके एग्जाम में, निम्नलिखित में से कौन सी जम्मू और कश्मीर की एक जनजाति नहीं है? देखिए नहीं है पूछा है, जम्मू कश्मीर की जनजाति नहीं है इनमें से। जो बकरवाल है ये जम्मू कश्मीर की है, बाल्टी है, गुर्जर्स भी, गुज्जर्स भी है वहाँ पे। पंगवाला जो जनजाति है, पंगवाला ट्राइब, ये जनजाति कहाँ की है? ये है पंगवाला हिमाचल प्रदेश की। ये इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। अभी वहाँ पे परिसीमन हुआ है और इलेक्शन भी आने वाले टाइम में होंगे, तो ये इस तरीके का आपके एग्जाम तक क्वेश्चन बन जाएगा एक, क्योंकि बाकी जगह आप देखेंगे कहीं रिलीजियस, कहीं कास्ट, तो वहाँ पे ट्राइब्स काफ़ी मैटर करती है इलेक्शन पॉइंट ऑफ व्यू से भी और डेवलपमेंट के पर्पज से भी। अब हम बात करते हैं कि भारत में जो आदिवासी समुदाय है उनको मान्यता कॉन्स्टिट्यूशन में कहाँ दी गई है। ये जो ट्राइबल्स है, जनजाति है, इनको संविधान में मान्यता कहाँ दी गई है? ये है शेड्यूल फिफ्थ, अनुसूची 5। ये ध्यान रखिएगा, फिफ्थ शेड्यूल में भारत में जो आदिवासी समुदाय है उसको मान्यता दी गई है। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है, इनकरेक्ट है, मैच नहीं कर रहा सही से, वो कौन सा है? देखते हैं। बोक्सा जो है टाइगर रिजर्व, ये बिहार, ये बिहार में नहीं है Buxa tiger reserve. Dampa tiger reserve या नेशनल पार्क ये मिजोरम में है। नमेरी नेशनल पार्क आसाम में है। नेक्स्ट और देखते हैं कौन सा ऑप्शन है। ये नामदापा है, ये अरुणाचल प्रदेश में है, ये सही है। इसका जो आंसर आएगा सही सुमेलित बोक्सा, ये बिहार। ये जो बक्सा टाइगर रिजर्व है ये कहाँ पे है? ये वेस्ट बंगाल में है, पश्चिम बंगाल में जो जलपाईगुड़ी डिस्ट्रिक्ट है, जलपाईगुड़ी, जलपाईगुड़ी जिले का जो अलीपुरद्वार उपमंडल है उसमें है ये। और इसको बुक्सा टाइगर रिजर्व जो पश्चिम बंगाल में है 1983 में इसको भारत का पंद्रहवा फिफ्टींथ टाइगर रिजर्व के रूप में घोषित किया गया था और 1992 में इसको नेशनल पार्क डिक्लेयर किया था। इसकी जो बक्सा टाइगर रिजर्व है इसकी जो नॉर्थ बाउंड्री है ये किससे लगती है? बक्सा टाइगर की नॉर्थ बाउंड्री इंटरनेशनल बाउंड्री लगती है इसकी भूटान के साथ। निम्नलिखित कथनों में से कौन सा एक धन विधेयक के बारे में सही नहीं है? मनी बिल के बारे में सही नहीं है इनमें से। धन विधेयक संसद के दोनों सदनों में से किसी भी सदन में प्रस्तावित किया जा सकता है। जो मनी बिल है, फाइनेंस बिल है, ये पार्लियामेंट के दोनों सदन, लोअर हाउस और अपर हाउस। जो लोअर हाउस है वो लोकसभा होता है, अपर हाउस राज्यसभा होता है। ये दोनों में पारित किया जा सकता है, ये सही है। लोकसभा अध्यक्ष यह निर्णय करने के लिए अंतिम प्राधिकारी है कि कोई भी बिल धन विधेयक है या नहीं। बिल्कुल कोई बिल मनी बिल है, ये कौन डिसाइड करेगा? लोकसभा स्पीकर डिसाइड करेंगे, लोकसभा अध्यक्ष। और अभी लोकसभा अध्यक्ष कौन है? ओम बिरला जी हैं। लोकसभा द्वारा पारित किसी धन विधेयक का राज्यसभा द्वारा चौदह दिनों के अंदर लौटाया जाना और विचारार्थ भेजा जाना आवश्यक है। ये सही है। लोक कोई धन विधेयक है, मनी बिल, उसको लोकसभा ने पास कर दिया और वो राज्यसभा में पेंडिंग है तो चौदह दिनों के अंदर अंदर लौटाया जाना जरूरी है उसको, ये भी सही है। इसके बारे में गलत कोई सा भी नहीं है, डी इसका करेक्ट आंसर होगा। ये क्वेश्चन बनाने के पीछे यही मकसद था कि आपको जो मनी बिल है इसका क्वेश्चन रिपीटेडली आता है तो थोड़ी पूरी जानकारी रहे आपको इसकी। निम्नलिखित प्रसिद्ध स्थानीय सरकार की नीतियों से जुड़े हैं। The following are associated with well known, ये local government policies, local self government, आपने पंचायती राज का सुना होगा, लोकल गवर्नमेंट पॉलिसीज, उसका क्वेश्चन है ये। क्वेश्चन में क्या पूछा जा रहा है वो देख लेते हैं। क्वेश्चन पूछ रहा है जो ऊपर दिए उनका क्रोनोलॉजिकल, सही क्रोनोलॉजिकल क्रम कौन सा होगा। It means कि इनमें से पहले लोकल सेल्फ गवर्नमेंट पे पॉलिसी किसने बनाई है, किस कमेटी की, या इनसे जो पर्सन है इनसे एसोसिएटेड पहले किस, किसका टाइम रहा है, ये है।
देखिए ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, हंड्रेड परसेंट एक क्वेश्चन आता है आपके एग्जाम में, डायरेक्ट इनडायरेक्ट, तो आपको ध्यान रखना होगा लोकल सेल्फ गवर्नमेंट पंचायती राज से। ये एक तो जो स्थानीय स्वशासन है ये किसका सब्जेक्ट है? स्टेट का सब्जेक्ट है, स्टेट राज्य सूची का विषय है ये। दूसरा इसमें एक इंपॉर्टेंट है आर्टिकल 40। आर्टिकल 40 क्या कहता है? ये गांधीवादी प्रिंसिपल है, ये ग्राम पंचायतों का गठन है आर्टिकल 40 में। एक है आर्टिकल 243 ए, ये डायरेक्ट क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं आपके एग्जाम में। आर्टिकल 40 ग्राम पंचायतों का गठन, आर्टिकल 243 ए ये है ग्राम सभा का गठन। ये दो आर्टिकल इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। अब बात करते हैं हम कि इनमें से कौन पहले क्रोनोलॉजिकली आया है। सो बलवंत राय मेहता समिति है, इसका गठन किया गया था 1957 में। लॉर्ड रिपन को भारत में क्या कहा जाता है? लॉर्ड रिपन को father of local self government, स्थानीय स्वशासन के जनक के रूप में जाना जाता है लॉर्ड रिपन को। लॉर्ड रिपन का टाइम कब रहा है? ये रहे हैं 1882-84। इसके बाद जो लॉर्ड मेयो है, लॉर्ड मेयो इन्होंने ही जो अभी लोकल सेल्फ गवर्नमेंट में पंचायत वगैरह में इसमें जो फाइनेंशियल डिसेंट्रलाइजेशन है या जो बजट वगैरह है उसका जो पूरा क्रेडिट जाता है 1870 में, ये मेयो का ही प्रस्ताव था कि इसमें फाइनेंशियल मैनेजमेंट क्या होगा। तो ये एक क्रम रहा है। बलवंत राय मेहता समिति है, इसने बताया था त्रिस्तरीय जो पंचायती राज स्तर है, ग्राम स्तर, खंड स्तर, जिला स्तर। ग्राम स्तर पे क्या होगा? ग्राम पंचायत होगी, खंड स्तर पे पंचायत समिति होगी, जिला स्तर पे जिला परिषद होगी। ये त्रिस्तरीय, ये क्वेश्चन पूछा जाता है आपके एग्जाम में, त्रिस्तरीय पंचायती राज व्यवस्था किस कमेटी की सिफारिश पे बनाई गई है? वो है बलवंत राय मेहता समिति, और ये 1956 से और 57 में ये कमेटी बनी है। ये क्लियर हो गया। इसी के बाद में पंडित नेहरू ने कमेटी बनाई थी और उसी के बाद में आपने देखा होगा पंचायती राज का गठन हुआ 2 अक्टूबर 1959 को। और सबसे पहले ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है एग्जाम में, सबसे पहले नागौर जिला, राजस्थान में जो नागौर है वहां पे एक बगदरी गांव है, उसमें उद्घाटन किया गया था पहली पंचायत का। और दूसरे कहाँ किया था? आंध्र प्रदेश में, 2 अक्टूबर को राजस्थान के नागौर जिले में, और दूसरे नंबर पे आंध्र प्रदेश में किया था 11 अक्टूबर को।
दूसरी कमेटी अशोक मेहता कमेटी की बात करते हैं, ये 1977 में बनाई थी अशोक मेहता कमेटी, जो प्रधानमंत्री थे मोरारजी देसाई, उन्होंने बनाई थी। इस कमेटी ने भी त्रिस्तरीय द्विस्तरीय पंचायती राज की व्यवस्था की थी। बलवंत राय मेहता ने त्रिस्तरीय, अशोक मेहता कमेटी ने जो प्रधानमंत्री मोरारजी देसाई ने बनाई थी, इसने द्विस्तरीय दो स्तर पे ही व्यवस्था की, की रिकमेंडेशन की थी, सिफारिश। एक तो ग्राम स्तर पे मंडल पंचायत और जिला स्तर पे पंचायत, जिला स्तर पे जिला परिषद। इसने जो पंचायत समिति का जिक्र नहीं किया था। इसके बाद में एक और कमेटी बनी है, ये जो लोकल सेल्फ गवर्नमेंट है उसको लेके एक और कमेटी बनी है, वो बनी थी लक्ष्मीमल सिंघवी कमेटी। लक्ष्मीमल सिंघवी कमेटी 86 से 87 में बनी थी। लक्ष्मीमल सिंघवी समिति ने कहा था कि पंचायतों को संवैधानिक दर्जा प्राप्त किया जाए। और इसके बाद जो लास्ट कमेटी बनी थी 1988 टू 89 में, वो कमेटी बनी थी पी के यू युंगन कमेटी, पी के थुंगन कमेटी बनी थी एक्चुअली वो, उसने भी पंचायतों को संवैधानिक दर्जे का रिकमेंड किया था। सो, अब आपको लग गया होगा कि इनका क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर क्या रहेगा। देखिए सबसे पहले जो इसमें रहा है वो रहा है दूसरे नंबर पे 1870 में लॉर्ड मेयो, देन उसके बाद में लॉर्ड डफरिन, then बलवंत राय मेहता और लास्ट अशोक मेहता। सो 2314। आप भी इनको नोट कर लीजिए या इसके बारे में ज़रूर पढ़िएगा। आप Test series ज्वाइन करते हैं तो आपको ये वैसे भी प्रोवाइड करवा दिए जाएंगे, डिटेल्ड सॉल्यूशन वगैरह आपको। ये बी इसका करेक्ट आंसर आएगा। भारत निम्नलिखित में से किस अंतर्राष्ट्रीय संगठन का सदस्य नहीं है? किस इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन का मेंबर नहीं है इंडिया? ये दे रखे हैं जिनमें से ये इस तरीके के भी आजकल क्वेश्चन पूछे जाने लगे हैं एग्जाम में। देखिए जी पंद्रह क्या है? ग्रुप ऑफ फिफ्टीन है। G seven group of seven, G twenty group of G twenty और जी सेवेंटी सेवन ये ग्रुप ऑफ सेवेंटी सेवन। ये अब इनमें से भारत जी सेवन का मेंबर नहीं है। जी पंद्रह का मेंबर है भारत, जी फिफ्टीन है, इसकी स्थापना हुई थी 1989 में और जी फिफ्टीन का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? जिनेवा, स्विट्जरलैंड में। जी सेवन है, इसकी स्थापना 1975 में हुई थी, इसका कोई हेडक्वार्टर नहीं है। जी ट्वेंटी है, जी ट्वेंटी की स्थापना हुई है, ये मैक्सिको में हुई है और ये हुई थी 1999 में। जी सेवेंटी सेवन है ये, इसकी स्थापना 1964 में हुई थी। कहाँ पे? न्यूयॉर्क में। ये ध्यान रखिएगा, पूछा जा सकता है। आज थोड़ी तबीयत ठीक नहीं है। जो अभी रिसेंटली हुआ है जी जी सेवन का समिट, जी सेवन का जो अभी रिसेंट समिट हुआ है वो फोर्टी एट्थ समिट हुआ है, जिसमें आपने देखा होगा कि जो वेस्टर्न मीडिया है उसने काफ़ी हवा बनाया था कि इंडियन प्राइम मिनिस्टर को नहीं बुलाया जाएगा, बाद में वो सब अफवाहें थी। ये जो मीटिंग हुई थी ये जर्मनी में हुई है। अड़तालीसवां जी सेवन का समिट हुआ है जर्मनी में, अभी रिसेंटली जून 2022 में ही हुआ है। और जो नेक्स्ट होने वाला है फोर्टी नाइन्थ, ये क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट है, दोनों 48 और 49 ध्यान में रखिएगा। जो फोर्टी एट्थ जी सेवन समिट होगी 2023 में, ये कहाँ पे होगी? टोक्यो जापान में। टोक्यो में होगी, जापान में। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष किसके साथ अस्तित्व में आया, किसकी वजह से, किस किस सम्मेलन में ये चर्चा हुई और उसके बाद में आईएमएफ की स्थापना हुई। जो आईएमएफ की स्थापना हुई है वो ब्रेटन वुड सम्मेलन के बाद हुई है। ब्रेटन वुड सम्मेलन के बाद ही आईएमएफ अस्तित्व में आया है। ब्रेटन वुड सम्मेलन है ये कब हुआ था? ये हुआ है वाशिंगटन में हुआ था, ये ओमनी माउंट वाशिंगटन ब्रेटन वुड में, और ये 1944 से और 1944 सो ये इधर जुलाई 1904, एक जुलाई 1944 से 22 जुलाई 1944 तक हुआ था ये सम्मेलन। इसमें इसके बाद ही आईएमएफ अस्तित्व में आया था। बर्लिन सम्मेलन क्या है? बर्लिन कॉन्फ्रेंस है, इसको बोलते हैं कॉन्गो कॉन्फ्रेंस, कॉन्गो कॉन्फ्रेंस भी बोलते हैं इसको, या वेस्ट अफ्रीकन कॉन्फ्रेंस भी बोलते हैं। और इसमें क्या है, जो यूरोपियन कॉलोनाइजेशन है उसमें ट्रेड क्या रहेगा अफ्रीका में उस टाइम पे, वो उसमें इसमें जिक्र है उसका, इसको ध्यान में रखिएगा। इसको कॉन्गो सम्मेलन भी बोलते हैं। लंदन सम्मेलन क्या है? यूनान में एक स्थायी सरकार की स्थापना के बुलाया लिए बुलाया गया था ये 1832 में। देखिए सभी इंपॉर्टेंट है इसलिए मैं इतना डिटेल में बता रहा हूँ। 1832 में ये लंदन सम्मेलन हुआ था। यूनान में जो स्थायी सरकार की स्थापना के लिए बुलाया गया था यह सम्मेलन।
और इसमें तीन बड़ी महाशक्तियां ब्रिटेन, फ्रांस और रूस ने मध्य इस पे आम सहमति बन गई थी कि वहाँ का जो राजकुमार है उसका राज्य स्थापित किया गया था। रोम सम्मेलन जो है, रोम सम्मेलन क्या है? आपने सुना होगा कॉपीराइट। कॉपीराइट से संबंधित जो भी अधिकार है उनकी रक्षा के लिए इंटरनेशनल ट्रेटी है, ये रोम सम्मेलन है और ये 1961 में हुआ था। जो अंतर्राष्ट्रीय परिप्रेक्ष्य जो बौद्धिक संपदा अधिकार है, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स, वो रोम सम्मेलन में ही हुआ था। द्विपक्षीय रक्षा सहयोग एक संयुक्त सैन्य प्रशिक्षण अभ्यास संप्रति एक्स निम्नलिखित में से किस किस देश के साथ आयोजित किया गया? एक क्वेश्चन आता है आपके एक्सरसाइज का। अब ये जो एक्सरसाइज है संप्रति एक्स, ये एक्सरसाइज है भारत और बांग्लादेश के बीच में, जॉइंट मिलिट्री एक्सरसाइज हुई है ये। अखिल भारतीय तकनीकी शिक्षा परिषद A I C T E, A I C T E, इसके अभी प्रेजेंट में चेयरमैन प्रेसिडेंट कौन है? एक क्वेश्चन पूछा जाता है, एक क्वेश्चन पूछा जाता है आपके ए आई सी टी ई का नहीं, लेकिन इसी तरीके के इंस्टीट्यूट का पूछा जाता है एक क्वेश्चन। जगदीश कुमार, जगदीश कुमार कौन है? यूजीसी के चेयरमैन है। अनिल दत्तात्रेय सहस्त्रबुद्धे, जो एडी सहस्त्रबुद्धे हैं, ये कौन है? ए आई सी टी ई के चेयरमैन है। त्रिलोचन महापात्रा, त्रिलोचन महापात्र हैं, ये आई सी ए आर के चेयरमैन है, डायरेक्टर है। मनोज सोनी, डॉक्टर मनोज सोनी है, ये है uphesc के चेयरमैन है। उम्मीद है ये चारों आपको इंपॉर्टेंट लगे होंगे, ये इंपॉर्टेंट हैं। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आएगा ए आई सी टी के चेयरमैन है प्रोफेसर ए डी सहस्त्रबुद्धे। निम्नलिखित में से कौन गलत सुमेलित है? इनकरेक्ट कौन सा है इसमें से वो देखना है हमें। Incorrect. Indian agriculture research institute, भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान, भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान नई दिल्ली में है इसका हेडक्वार्टर, ये सही है। National dairy research institute, national dairy research institute राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान संस्थान, ये करनाल में है, सही है। Indian veterinary, veterinary research institute जो भारतीय पशु चिकित्सा अनुसंधान संस्थान है, ये इज्जत नगर में है, ये भी सही है।
Central Institute on Fisheries Education, मत्स्य पालन शिक्षा पे ये केंद्रीय संस्थान, ये कहाँ पे है? ये गोवा में नहीं है, इट इज इन मुंबई। उम्मीद है ये आपको ध्यान में आ गया होगा। सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, उससे सपोर्ट रहता है आपका। महात्मा गांधी ने दक्षिण अफ्रीका में किस अखबार की स्थापना की जिसका प्रयोग उन्होंने दक्षिण अफ्रीका में नस्ल भेद के खिलाफ लड़ने के लिए किया था? ये जो अखबार है, महात्मा गांधी ने इसकी स्थापना की थी दक्षिण अफ्रीका में, ये था इंडियन ओपिनियन। इंडियन ओपिनियन इसकी स्थापना 1909 में की थी महात्मा गांधी ने, और ये कब तक चला था? 1915 तक चलन में रहा था ये अखबार। इसके माध्यम से गांधी जी है जो वहाँ के जो अश्वेत लोग हैं उनके साथ जो नस्लीय भेदभाव या उनके जो सिटीजन राइट्स हैं, फंडामेंटल राइट्स हैं, उनके मुद्दों पे इसमें विचार अपने लिखते थे। सी इसका सही आंसर है। दक्षिण अफ्रीका में कौन से दो देश चारों ओर भूमि से घिरे हुए हैं? लैंडलॉक कंट्री कौन से हैं दक्षिण अमेरिका में? सॉरी, दक्षिण अमेरिका, अमेरिका में, साउथ अमेरिका की बात हो रही है। देखिए ये इसका जो आंसर आएगा, एक तो आप मैप के साथ जरूर पढ़िएगा, मैप के बिना कई क्वेश्चन नहीं कर पाएंगे आप। मैप में मास्टरी नहीं करनी है, लेकिन मैप में हमें पता होना चाहिए कम से कम कौन सा कंट्री कहाँ है। बोलिविया और पराग्वे इसका आंसर आएगा। बोलिविया के उत्तर और पूर्व में, देखिए बोलिविया के नॉर्थ में और ईस्ट में क्या है? ब्राजील है। और इसके साउथ में क्या है? बोलिविया की बात हो रही है, बोलिविया के साउथ में है, साउथ पूर्व में है एक्चुअली, साउथ पूर्व में है ये अर्जेंटीना है। और इसके जो साउथ वेस्ट है बोलिविया के वो है चिली है। और इसका जो नॉर्थ वेस्ट है यहाँ पे पेरू है। वैसे ही पराग्वे के ईस्ट और, अ, इसमें नॉर्थ में ब्राजील है और, अ, नॉर्थ और वेस्ट में भी ब्राजील है। छोटा है पराग्वे। ए इसका करेक्ट आंसर आएगा। आप इसको मैप में जरूर देखिएगा। जो ज़्यादा चर्चा में रहता है वो पूछ लिया जाता है क्वेश्चन बना के ऐसा। निम्नलिखित में से किस फसल को भारत में वाणिज्यिक खेती के लिए अनुमोदित किया गया? कमर्शियल क्रॉप के लिए देखिए इसका जो आंसर आएगा वो है बीटी कपास। बीटी कपास एकमात्र आनुवंशिक रूप से संशोधित फसल है, ये आपको ध्यान में रखना है। एकमात्र जेनेटिकली मॉडिफाइड फसल ये है बीटी कपास, जिसको वाणिज्यिक खेती के लिए अनुमोदित किया गया है। विनोबा भावे ने व्यक्तिगत सत्याग्रह की शुरुआत कब की? विनोबा भावे ने 1940 में व्यक्तिगत सत्याग्रह की शुरुआत की थी। देखिए जो अगस्त प्रस्ताव आया था उसके बाद कांग्रेस की क्या भविष्य की नीति होगी वो स्पष्ट नहीं थी, और इसी टाइम पे क्या है, कुछ वामपंथी विचारधारा के लोगों का भी एक बड़े स्तर पे सविनय अवज्ञा आंदोलन शुरू करने का प्लान चल रहा था। लेकिन गांधी जी ने क्या किया कि सविनय अवज्ञा आंदोलन के बजाय पहले इन्होंने गांधी जी ने बल दिया व्यक्तिगत सत्याग्रह पे। और इस व्यक्तिगत सत्याग्रह का लक्ष्य क्या था? अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता था, इसका लक्ष्य था जो, और इसकी शुरुआत की थी विनोबा भावे ने 1940 में। किस राज्य की काई चटनी को जियोग्राफिकल इंडिकेशन भौगोलिक संकेत टैग देने के लिए आवेदन प्रस्तुत किया गया है? एक कई बार पूछा जाता है GI tag, geographical indication tag का क्वेश्चन। जीआई टैग अभी ये काई चटनी के लिए आवेदन दिया है, ये कहाँ की है? काई चटनी है ये ओडिशा की है, ये ध्यान में रखना आपको। सबसे पहले भारत में जीआई टैग प्राप्त करने वाला पहला भारतीय उत्पाद कौन सा है? ये है दार्जिलिंग टी। दार्जिलिंग की चाय, दार्जिलिंग टी, इसको 2004 में पहली बार जीआई टैग मिला था। ये पहला है भारतीय जीआई टैग उत्पाद। वर्धा नदी जिसका हाल ही में समाचारों में उल्लेख किया गया था, किस नदी की सहायक नदी है? वर्धा रिवर जो अभी रिसेंटली चर्चा में है, ये river, river dispute, water dispute बहुत सारे चल रहे हैं हमारे देश में, इंटर स्टेट डिस्प्यूट कई चल रहे हैं। सो, अभी एक्चुअली क्या है, कर्नाटक की जो स्टेट गवर्नमेंट है उसने बेदती और वर्धा नदी को जोड़ने के लिए एक परियोजना शुरू की है, उस पर विचार चल रहा है। तो इसको लेके काफ़ी आलोचना कर रहे हैं लोग, और सबसे ज़्यादा आलोचना वो कर रहे हैं जिनको पर्यावरण की चिंता है, जो पर्यावरणविद है वो आलोचना कर रहे हैं, और फिर उसके बाद स्थानीय लोग भी कर रहे हैं। सो, ये वर्धा रिवर काफ़ी चर्चा में है। ये किस रिवर की सहायक नदी है? वर्धा है, ये तुंगभद्रा रिवर की ट्रिब्यूटरी है। वर्धा is a tributary of Tungabhadra river. Bank board bureau, इसका आपने सुना होगा काफ़ी नाम, बैंक बोर्ड ब्यूरो, इसको बदलने के लिए किस नए निकाय को मंजूरी दी है? अब बैंक बोर्ड ब्यूरो को बदल दिया है, ये, ये, ये नहीं रहेगा, अब इसकी जगह दूसरा आ गया है। और उसकी वजह यह है कि जो वरिष्ठ प्रबंधन स्तर के पद हैं, जो सीनियर मैनेजर लेवल की पोस्टें हैं, उनका है, उनका अपॉइंटमेंट का काम बैंक बोर्ड ब्यूरो नहीं कर सकता। और ये किसने कहा है? ये कहा है हाई कोर्ट ने, दिल्ली हाई कोर्ट ने कहा है कि ये नहीं कर सकते। तो गवर्नमेंट ने अब क्या किया है, बैंक बोर्ड ब्यूरो की जगह ये बनाया है F S I B, financial services institutions bank bureau, ये बनाया है, वित्तीय सेवा संस्थान ब्यूरो बनाया है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान में रखिएगा। बैंक बोर्ड ब्यूरो की जगह क्या आ गया अब? एफ एस आई बी। और इसके चेयरमैन कौन है अभी? एफ एस आई बी के जो चेयरमैन है ये कौन है? आप रेगुलर पढ़ रहे हैं तो आपको पता होगा, अदरवाइज आप Test series ज्वाइन कर लीजिए, अपडेट रहेंगे। इसके चेयरमैन है बीपी शर्मा, भानु प्रताप शर्मा अभी फाइनेंशियल सर्विसेज इंस्टीट्यूशंस ब्यूरो के चेयरमैन है। माइंड मास्टर, एक चैंपियन के जीवन से सबक जीतना किस व्यक्तित्व का संस्मरण है? Mind master, winning lesson from a champion's life is a memoir of which personality. Mind master, ये ध्यान रखिएगा, ये चैंपियन विश्वनाथन आनंद का है, इ-, इसका संस्मरण है ये। बी इसका करेक्ट आंसर आएगा। कंप्यूटर अपने डेटा को कहाँ जोड़ता और तुलना करता है? कंप्यूटर कहाँ पे अपने डेटा को ऐड करता है और कंपेयर करता है? सो कंप्यूटर अपने डेटा को ऐड और कंपेयर करता है सीपीयू में। लिस्ट वन और लिस्ट टू को मैच करवाना है। लिस्ट वन में है लेवल ऑफ टीचिंग, शिक्षण का स्तर, और इसके मुख्य प्रस्तावक मेन प्रोपोनेंट कौन है। मेमोरी लेवल ये मैच करवाना है। सो मेमोरी लेवल जो लेवल ऑफ टीचिंग है उसके जो मुख्य प्रस्तावक हैं वो यही थे हर्बार्ट। अंडरस्टैंडिंग लेवल के मॉरिसन, एंड जो रिफ्लेक्टिव लेवल है इसके हंट। सो ये सही मैच है पहले से ही, इसका करेक्ट आंसर आएगा ए।
आप लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, उससे थोड़ा सा अच्छा लगता है। हाल ही में उद्घाटन की गई भारत की पहली स्वायत्त नेविगेशन सुविधा का नाम क्या है? India's first autonomous navigation facility. ये इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जा सकता है एग्जाम में। ये है तिहान, और ये तिहान किसने लॉन्च किया है? ये तिहान लॉन्च किया है ministry of science and technology. ये भी क्वेश्चन ध्यान में रखना, अगर डायरेक्ट क्वेश्चन नहीं आता है कि भारत की पहली, देखिए ये पहली है स्वायत्त नेविगेशन सुविधा तिहान, अगर ये ऐसा नहीं पूछा जाता है तो कि किसने इसको बनाया है, तो ये है साइंस एंड टेक्नोलॉजी मिनिस्ट्री ने इसको लॉन्च किया है। लिस्ट वन को लिस्ट टू से मैच करना है। ये एक्ट है और ये कब एस्टेब्लिश हुए हैं। Water prevention and control of pollution, ये जल संरक्षण का है, ये है 1974 का। जो वायु air prevention and control of pollution है ये 1981 का है। जो वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट है, वन्य जीव संरक्षण अधिनियम, वन्य जीव सुरक्षा संरक्षण अधिनियम है, ये 1972 का है। और ये पर्यावरण संरक्षण अधिनियम ये 1986 का है। ये चारों ही बहुत इंपॉर्टेंट है, आप इसको नोट कर लीजिएगा कहीं पे। ए इसका करेक्ट आंसर है। निम्नलिखित में से कौन सा मिलान सही नहीं है, इनकरेक्ट मैच कौन सा है? देखिए पहले जब अमेरिकन प्रेसिडेंट का इलेक्शन हुआ था तो लोग अमेरिका की संसद में घुस गए थे, राष्ट्रपति भवन में घुस गए थे, वहाँ अटैक कर दिया था। और अभी आप देख रहे हैं श्रीलंका में ऐसा ही हो रहा है। थोड़े टाइम पहले ये आपको फ्रांस वगैरह में इनमें कहीं एक जगह और देखने को मिला था। अब अभी भी रिसेंटली फ्रांस के जो प्रेसिडेंट जीते हैं उनके खिलाफ नो कॉन्फिडेंस मोशन लाया जा रहा है, पता नहीं वो कितना सही होगा या नहीं होगा, बाद में देखा। सो इस, इस तरीके के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं एग्जाम में, इसलिए क्वेश्चन आपको करवा रहे हैं, बताने का मकसद ये है। स्पेन की राष्ट्रीय विधायी सभा, उसको क्या कहा जाता है? हमारे यहाँ क्या बोलते हैं? संसद, पार्लियामेंट। सो स्पेन में बोला जाता है कॉर्टे, ये सही है। नॉर्वे की जो संसद है उसको स्टॉर्टिंग बोला जाता है, डेनमार्क की संसद है उसको फॉलकेटिंग बोला जाता है, जापान की संसद है उसको कांग्रेस नहीं बोला जाता। जापान की संसद को क्या बोला जाता है? डाइट, डाइट बोला जाता है जापान की जो पार्लियामेंट है उसको। और कांग्रेस किसको बोला जाता है? कहाँ की पार्लियामेंट को कांग्रेस बोला जाता है? आपने कई बार सुना होगा यूएस कांग्रेस की मीटिंग हो रही है, यूएस कांग्रेस ने ये बहुमत, ये बिल पास किया है। वो यूएस कांग्रेस एक्चुअली यूएसए है, अमेरिका की जो संसद है उसको ये कांग्रेस बोला जाता है। इसके अलावा एक और कंट्री है फिलीपींस, फिलीपींस है, उसकी पार्लियामेंट को, संसद को भी कांग्रेस बोला जाता है। डी इसका करेक्ट आंसर आएगा। उत्तर प्रदेश राज्य के सर्वाधिक क्षेत्रफल पर पाई जाने वाली मिट्टी है। कौन सी मिट्टी उत्तर प्रदेश में सबसे ज्यादा पाई जाती है? सॉइल का क्वेश्चन आता है और जब आता है तो ज़्यादातर उसको गलती करके आते हैं क्योंकि अच्छी प्रिपरेशन नहीं होती है तब। और प्रिपरेशन से नहीं, आपको रिवीजन मैटर करता है। आपने कितना पढ़ा है वो इम्पोर्टेंट नहीं है, आपको कितना याद है वो इम्पोर्टेंट है। और याद अभी से प्रिपरेशन शुरू कर दीजिए ताकि जब आपकी डेट एग्जाम की अनाउंस हो, आप उस टाइम हम रिवीजन करने की पोजीशन में रहे। उत्तर प्रदेश में सबसे ज़्यादा क्षेत्रफल पे जो मिट्टी पाई जाती है वो है एलुवियल सॉइल। एलुवियल सॉइल जलोढ़ मिट्टी। कुशीनगर के बारे में विस्तृत जानकारी कहाँ से प्राप्त होती है? देखिए जो ये 12 टेस्ट हैं, जिन्होंने अभी तक पुराने टेस्ट नहीं देखे हैं वो चैनल पे क्लिक करके प्लेलिस्ट में जाके और देख सकते हैं, या फिर आप यूट्यूब पे भी जो सर्च बार है उसमें uphesc और आगे स्पेस देके माई uphesc लिख देंगे तो भी आपको लेटेस्ट और पुराने सारे वीडियोज देखने को मिल जाएंगे। कुशीनगर के बारे में विस्तृत जानकारी कहाँ से प्राप्त होती है? कुशीनगर ये बहुत चर्चा में है अभी। अशोक के 8वें शिलालेख में इसका जिक्र है। जो चीनी यात्री थे फाहियान और हेंगसांग, उनकी जो यात्रा थी उसमें भी इसका जिक्र है। कनिष्क के जो कॉइन्स है सिक्के, उसमें भी इसका जिक्र है। इसका आंसर आएगा डी, सारे ही सही है। हाल ही में खबरों में रहा लिस्बन डिक्लेरेशन किसके संरक्षण से संबंधित है? ये लिस्बन डिक्लेरेशन किससे संबंधित है? लिस्बन डिक्लेरेशन ये संबंधित है महासागर से। अभी 1 जुलाई को, संयुक्त राष्ट्र के सभी एक सौ अट्ठानवे सदस्य देशों द्वारा ये समुद्र संरक्षण कंजर्वेशन पे इसको अपनाया है एज ए लिस्बन डिक्लेरेशन। ये ध्यान रखिएगा, लिस्बन डिक्लेरेशन अभी रिसेंट का नया करंट का क्वेश्चन है, सभी यूएन के कंट्रीज ने साइन किए हैं। ये समुद्र संरक्षण है, महासागर संरक्षण। संयुक्त राष्ट्र के महासचिव एंटोनियो गुटेरेस ने भारतीय सेना के लेफ्टिनेंट जनरल मोहन सुब्रमण्यम को किस देश को सूडान का अपना नया फोर्स कमांडर नियुक्त किया गया है? देखिए ये थोड़ा सा गलत हो गया है। अभी एक्चुअली क्या है, यूनाइटेड नेशन ने है जो सूडान में, साउथ सूडान में क्या हो रहा है, ये सेवेंटीज़, लेट सेवेंटीज़ के टाइम से ही वहाँ पे तख्ता पलट हो जाता है या फिर इंटरनल विद्रोह हो जाता है, गृह युद्ध हो जाता है। उसके बाद से उन 2011 से यूएन ने इंटरफेयर किया और उसके बाद से ही वहाँ पे एक मिशन भेजा जाता है यूनाइटेड नेशन का, और उस जो फोर्स भेजी जाती है उसका कोई कमांडर होता है। जो 2016 में पहली बार भेजी गई थी उसके कमांडर थे लेफ्टिनेंट जनरल फ्रैंक कामाजी। उसके बाद दो दो हज़ार सत्रह अठारह अठारह तक ये रहे हैं, उसके बाद में ये 19 तक रहे हैं लेफ्टिनेंट जनरल सेलेस। और अब लेफ्टिनेंट जनरल सेलेस ये इंडिया के थे, इनकी जगह है जो लेफ्टिनेंट जनरल मोहन सुब्रमण्यम। अब ये संयुक्त राष्ट्र का जो साउथ सूडान मिशन है उसके फोर्स कमांडर हैं। सी इसका आंसर आएगा। निकोलस हेमो हेसोम है जो निकोलस हेसोम, ये पहले फोर्स कमांडर थे। ये क्वेश्चन ध्यान में रखिएगा साउथ सूडान का। निम्नलिखित देशों का अवलोकन कीजिए। म्यांमार, थाईलैंड, कंबोडिया, इंडोनेशिया। उपरोक्त किन किन देशों की समुद्री सीमा अंडमान व निकोबार द्वीप समूह से लगती है? अंडमान और निकोबार जो द्वीप समूह है उनसे किस किस कंट्री की बॉर्डर लगते हैं? देखिए म्यांमार है, म्यांमार का बॉर्डर अंडमान निकोबार से लगता है। अंडमान निकोबार है, इसकी जो टोटल एरिया है ये है 825 स्क्वायर किलोमीटर, ये ध्यान रखिएगा आपको। और इसकी जो समुद्री सीमा है म्यांमार, थाईलैंड और इंडोनेशिया से लगती है, कंबोडिया से नहीं लगती है।
इसको ज़रूर आप मैप में देखिएगा। डी इसका करेक्ट आंसर है। आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। Test series का लिंक नीचे अवेलेबल है। कोई भी क्वेरी हो तो कॉन्टैक्ट नंबर है, ईमेल आईडी आप कभी भी पूछ सकते हैं, मैसेज छोड़ सकते हैं। All the very best, good luck. यही राइट टाइम है प्रिपरेशन करने का, शुरू करने का, बाद में डिले ना हो। Thank you very much.